शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी की पूजा का विशेष विधान है। इस दिन लक्ष्मी की पूजन और आरती करने से वो जल्दी प्रसन्न होती है। हिंदू पंचांग के अनुसार हफ्ते का हर दिन किसी न किसी देवी देवता को समर्पित है। शुक्रवार के दिन पूरे विधि विधान से माता लक्ष्मी की समर्पित है। मान्यता है कि इस दिन की गई पूजा से मां लक्ष्मी शीघ्र प्रसन्न होती हैं और भक्तों पर अपनी कृपा बरसती है। मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए धार्मिक ग्रंथों में अनेक उपाय बताए गए हैं जिनको करने से मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त किया जा सकता है। इस दिन किए गए अचूक उपायों से मां लक्ष्मी प्रसन्न होकर भक्तों की हर कामना पूरी करती हैं। शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी की पूजा विधि विधान पूर्वक करने से भक्तों की कुंडली में शुक्र दोष भी समाप्त हो जाता है। शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी के कुछ मंत्रों का जाप करने से मां लक्ष्मी जल्दी प्रसन्न होती हैं और भक्तों पर अपनी कृपा बरसाती हैं। शुक्रवार के दिन करें इन मंत्रों का जाप। शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी के इस मंत्र का जाप करने से घर में सुख समृद्धि आती है। इन मंत्रों का जाप करने के साथ मां को इत्र और सुगंधित पदार्थ अर्पित से घर में खुशहाली आती है। एक मां लक्ष्मी का बीज मंत्र ओम श्री ह्री श्रीं कमले कमलाल्ये प्रसीद प्रसीद श्रीं ह्री श्रीं ऊं महालक्ष्मी नमः। यह मां लक्ष्मी का बीज मंत्र है। मां का आशीर्वाद पाने के लिए इस बीज मंत्र का जाप कमल गट्टे की माला से करना चाहिए। दो श्री लक्ष्मी महामंत्र ओम श्रीं लखी महालक्ष्मी महालक्ष्मी अहेहि सर्व सौभाग्यम देहि मे स्वाहा। मां लक्ष्मी का यह महामंत्र धन, ऐश्वर्य और सौभाग्य की प्राप्ति कराता है। इस मंत्र का जाप शुक्रवार के दिन 108 बार करना चाहिए। जाप के समय तिल के तेल की दिया जलाना विशेष लाभकारी होता है। तीन धन की समस्या दूर करता है ये मंत्र ओम ह्रीं श्री क्रीं क्ली श्री लक्ष्मी मम गृहे धन पुरये धन पुरये चिंताएं दूरये दूरये स्वाहा। माँ लक्ष्मी धन की देवी हैं। अगर आप किसी आर्थिक समस्या से जूझ रहे हैं या फिर किसी तरह के कर्ज में फंसे हैं तो माँ लक्ष्मी के इस मंत्र का जाप जरूर करें। चार सुख समृद्धि दिलाता है माँ का ये मंत्र या रक्ताम्बुजवासिनी विलासिनी चंडांशु तेजस्विनी या रक्ता रुधिराम्ब्रा हरिसखी या श्री मनोल्हादिनी या रत्नाकर मंथनात् प्रगटता विष्णु स्वया गेहिनी सा मां पातु मनोरमा भगवती लक्ष्मीश्च पद्मावती।